Hello friend, digital solution में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे कैसे आप Aadhaar enrolment correction update के लिए सर्टिफिकेट form fill up कर पाएंगे, क्या इसका प्रोसेस रहेगा जानेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड, वीडियो को ज़रा भी स्किप ना किए है, लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो फ्रेंड, चलते हैं और देखते हैं कैसे इसे फिलअप किया जाता है। तो फ्रेंड, आप जो ये स्क्रीन पे फॉर्म देख पा रहे हो, ये Aadhar certificate form है। आप इसके मदद से आप अपने आधार कार्ड करेक्शन, अपडेट और न्यू इन्वायरमेंट के लिए यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास कोई सेटिस्फाइड डॉक्यूमेंट नहीं है, जैसे कि Aadhaar card, voter card, PAN card, ये सब डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है और है तो गलत है, तो सिर्फ आप इस फॉर्म के ही मदद से आप अपना आधार कार्ड का करेक्शन, अपडेट और न्यू इन्वायरमेंट के लिए यूज़ कर सकते हो। आप आसानी से इस फॉर्म को आधार की ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप वहां से भी आसानी से इस फॉर्म को डाउनलोड कर पाओगे। तो फ्रेंड, मैं ये फॉर्म को पहले से फिलअप करके सिग्नेचर लेके रखा था कि आप लोगों को समझाने में आसानी हो। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं इस फॉर्म को मैंने फिलअप कर लिया। सिक्योरिटी रीज़न के लिए मैंने अपना एड्रेस और डिटेल सब हाइड कर दिया है। तो फ्रेंड, आपका इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको आसानी से समझ आएगी। आप देख सकते हो फ्रेंड, ऊपर आप देख सकते हो लिखा हुआ रेड कॉलम में certificate for aadhaar enrolment और अपडेट, और उसके बाद आप नीचे आएंगे तो आप इधर देख पाएंगे लिखा हुआ है ऑल डिटेल्स और to be filled in block letter, और नीचे आप देख पाओगे to be printed on plain A four paper size, और उसके नीचे साइड में ही थोड़ा दूर लिखा हुआ है not required to print on letter head. आपको इसके मतलब समझ आ देता हूँ फ्रेंड। आप इस फॉर्म को जब फिलअप करेंगे तो आपको ये सिर्फ ब्लॉक लेटर में ही फिल करना है और आपको ये पेज का print out A four page में लेना है, उससे बड़ा और छोटा में नहीं लीजिएगा फ्रेंड, ए फोर पेज में लीजिएगा। उसके बाद आपको ये फॉर्म अपने हाथ से पेन से फिलअप करना है। आप कंप्यूटर से प्रिंट करके नहीं लीजिएगा या टाइपराइटर यूज़ नहीं कीजिएगा, आप अपने पेन से फिलअप कीजिएगा। तो फ्रेंड, ये कुछ इंस्ट्रक्शन था और आप इस फॉर्म जब फिलअप कर लेंगे और डेट दे देंगे तो आपका ये वैलिड सिर्फ तीन मंथ के लिए रहेगा। तो फ्रेंड, आपको ये बात की ध्यान रखनी है, सिग्नेचर ले लेने के बाद आपको तीन मंथ के अंदर ही ये फॉर्म को यूज़ करना है। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं रेसिडेंट डिटेल्स लिखा हुआ है, उसके नीचे चार बॉक्स दिया हुआ है, एक रेसिडेंट, एक नॉन रेसिडेंट इंडिया और न्यू इन्वॉल्वमेंट और अपडेट रिक्वेस्ट। अगर आप इंडियन नागरिकता के लिए ये कर रहे हैं तो आप रेसिडेंट पे क्लिक करेंगे। अगर कोई बाहर से है, फॉरेनर है, वो तो नॉन रेसिडेंट पे क्लिक करेगा। और अगर आप एक न्यू enrolment आधार कार्ड के लिए कर रहे हो तो आपको न्यू enrolment में क्लिक करना पड़ेगा, या फिर आप अगर कोई एड्रेस चेंज करने के लिए कर रहे हो या अपना गार्जियन का नाम चेंज करने के लिए कर रहे हो तो आपको एड्रेस रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। तो फ्रेंड ये हो गई। आप उसके बाद आपको अपना आधार नंबर लिख देना है। आधार नंबर के जगह अगर आपका आधार कार्ड नहीं है, आप नया आधार कार्ड के लिए कर रहे हो तो आधार नंबर के जगह आपको वो फिल करना ज़रूरी नहीं है। अगर आप अपडेट के लिए कर रहे हो तो आपको अपना आधार नंबर उधर लिखना ज़रूर है। उसके बाद फुल नेम पे आपको अपना नाम लिख देना है। सो फ्रेंड आप एक देख सकते हो दो लाइन का बॉक्स दिया हुआ है सिर्फ नाम लिखने के लिए। तो फ्रेंड आप इस बात को ये ध्यान रखनी है नाम लिखने समय, अगर आपका फर्स्ट लाइन फुल हो जाए और दो और दो लेटर अगर आपके बाकी रह जाए लिखने के लिए तो आप दूसरे वाले बॉक्स ले सकते हो। आप एक में आपका टाइटल, एक में आपका नाम ऐसे मत लिखिएगा, एक लाइन में ही आप एक स्पेस लेके लिख सकते हो। सो फ्रेंड आप देख सकते हो तो उसके बाद नीचे सीओ लिखा हुआ है। सीओ का मतलब होता है केयर ऑफ। केयर ऑफ में आप अपने मॉम डैड या हस्बैंड का नाम लिख सकते हो। उसके बाद फ्रेंड आपको अपना हाउस नंबर, बिल्डिंग और अपार्टमेंट नंबर देना होता है। अगर आपका हाउस नंबर है और आप जानते नहीं हो तो आप अपने वोटर लिस्ट में देख सकते हो, आपका घर का नंबर दिया हुआ होगा। आप अगर विलेज से हो या फिर आप बिल्डिंग या अपार्टमेंट में रहते हो तो आपका अपार्टमेंट का ब्लॉक नंबर भी आप देख सक दे सकते हो। उसके बाद फ्रेंड आपको स्ट्रेट रोड लाइन दिया हुआ है। आप अपने नेशनल रोड या आपके घर में, घर के सामने से जो रोड जाता है उसका भी नाम दे सकते हो। जैसे कि अगर आपका नेशनल 14 है तो एन एच फोर्टीन लिख सकते हो, या फिर आपके घर के सामने कोई रोड है उसका नाम है जैसे कि गांधी रोड या और दूसरी तरह का, तो आप वो रोड का नाम भी लिख सकते हो। उसके बाद फ्रेंड आप लैंडमार्क में अपने घर के सामने कोई ऐसा बड़ा स्कूल हो या कॉलेज या फिर मस्जिद मंदिर जो भी हो, आप उस जगह को मेंशन कर सकते हो लैंडमार्क के जगह। उसके बाद आपका एरिया लोकेलिटी सेक्टर लिखा हुआ है, आप उधर आपका सेक्टर का नाम, लोकेलिटी और एरिया की जगह आप अगर विलेज से हो तो अपने गांव का या पंचायत का नाम दे सकते हो। उसके बाद फ्रेंड आपको अपना विलेज, टाउन और सिटी का नाम फिल करना होता है। अगर आप गांव से हो तो आप अपना गांव का ही नाम लिखेगा उधर, और आप किसी सिटी से बिलोंग करते हो तो आप अपना सिटी का एड्रेस उधर लिख सकते हो।
उसके बाद आपको अपना पोस्ट ऑफिस देना होता है। पोस्ट ऑफिस लिखने के बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट और उसके बाद स्टेट और स्टेट लिखने के बाद अपना एरिया का पिन कोड दे दीजिएगा। उसके बाद आप जिसका एप्लीकेशन कर रहे हैं उसका डेट ऑफ बर्थ देना होता है। तो फ्रेंड आप जब इस फॉर्म का एड्रेस फिलअप करेंगे तो आपको इधर किसी जगह पे अपना police station का नाम लिखने को नहीं मिलेगा। सो फ्रेंड आप अगर अपना police station का नाम लिखना चाहो तो एरा लोकेलिटी सेक्टर की जगह या फिर लैंड लैंडमार्क की जगह आप अपना police station का नाम दे सकते हो। क्योंकि फ्रेंड अगर आप किसी जगह अपने आधार कार्ड दिखाने जाते हो तो आपको बोलता है आपका police station का नाम नहीं है। सो फ्रेंड आप इसी तरह से यूज़ कर सकते हो लैंडमार्क की जगह या फिर एरा लोकेलिटी सेक्टर के जगह आप अपना police station का नाम दे कर भी काम चला सकते हो। तो फ्रेंड आप जब नीचे आएंगे तो देख पाएंगे रेड कॉलम में लिखा हुआ है सेटिस्फाइड डिटेल्स। इसको आप अपना एड्रेस मत फिल कीजिएगा। इधर आप जिससे सिग्नेचर लेंगे, जिससे आप ये वेरीफाई करवाएंगे, आप उसका सिग्नेचर लीजिएगा। सो फ्रेंड आप नीचे देख सकते हो I hereby certificate above mention details of the resident. इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि gazetted officer A group, village panchayat head और मुखिया और gazetted officer group B, MLA, MP, MLC, Municipal councillor और तहसीलदार और स्कूल स्कूल का हेडमास्टर का भी आप इधर सिग्नेचर ले सकते हैं। सो फ्रेंड आप ये भी जिस भी सेटिस्फायर से आप ये फिल सिग्नेचर और स्टम्प लेंगे, आपको simply name of the satisfier आपको उसका नाम इधर फिल करना है। उसके बाद आप डिजाइनिगेशन में आप देख सकते हो, आप अगर सो फ्रेंड आप देख सकते हो मैंने प्रधान से लिया था अपने पंचायत के। तो फ्रेंड आप देख सकते हो उधर मैंने प्रधान लिख दिया है। तो आप जिससे भी लेंगे आप उस बॉक्स में टिक कर देंगे और उस जगह आप अपना एड्रेस, उसका एड्रेस फिल कर देंगे। सो फ्रेंड आप तो अगर उसका एड्रेस नहीं जानेंगे तो ये वाला ऑप्शन छोड़ दीजिएगा, वो आप जिससे ये सेटिस्फायर से सिग्नेचर स्टम्प करेंगे वो ऑटोमेटिक फिल कर देगा। उसका कॉन्टैक्ट नंबर के जगह आपका कॉन्टैक्ट नंबर नहीं देना है, आपको सेटिस्फायर का कॉन्टैक्ट नंबर देना है। सो फ्रेंड इस चीज़ का ध्यान रखनी है। उसके बाद आपको अपने फ़ोटो के नीचे सेटिस्फायर का सिग्नेचर और स्टम्प ले लेना है। अगर फ्रेंड आपका किसी जगह में समझने में प्रॉब्लम हो रही हो या फिर मैंने किसी जगह पे मिस कर दिया है बताने को, तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। अगर फ्रेंड आपको वीडियो ज़रा भी अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपसे मुलाकात होगी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।